नमस्कार, मैं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं आरपीएस समाचार। आइए शुरुआत करते हैं आज की खास खबर से।
नमस्कार, आप देख रहे हैं RPS समाचार। मैं हूं आपके साथ रघुनाथ प्रसाद शास्त्री। आज हम बात करते हैं पितृपक्ष की शुरुआत किस दिन से होगी और उसमें क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए और कैसे श्राद्ध कर्म करने चाहिए, इन सब विषयों पर आज हम बात करेंगे। उनतीस या तीस सितंबर कब से शुरू होगा पितृपक्ष, सबसे पहले यह जानते हैं, और किस तिथि को किस पूर्वज का श्राद्ध कैसे करें यह भी जानते हैं। हिंदू धर्म ग्रंथों में हर वर्ष 16 दिन का पितृपक्ष यानी श्राद्ध का समय आता है, जिसमें हम अपने पूर्वजों या पितरों को श्रद्धांजलि और सम्मान देते हैं। संस्कृत में पितृ का मतलब पूर्वज या पितर होता है और पक्ष का अर्थ समय या अवधि होता है। वैदिक ज्योतिष के मुताबिक जब सूर्य कन्या राशि में प्रवेश करता है तो पितृपक्ष यानी श्राद्ध की शुरुआत हो जाती है। इस अवधि को पवित्र माना जाता है और उस दौरान हम अपने पूर्वजों का श्राद्ध या तर्पण करते हैं या पिंडदान करते हैं। उनतीस या तीस सितंबर कब से शुरू हो रहे पितृपक्ष, आइए जानते हैं। वर्ष 2023 में पितृपक्ष यानी श्राद्ध उनतीस सितंबर 2023 से शुरू हो रहे हैं। 14 अक्टूबर 2023 को समाप्त होंगे। हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल पितृपक्ष भाद्रपद शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को शुरू हो जाते हैं और कृष्ण पक्ष अमावस्या यानी सर्वपितृ अमावस्या के दिन खत्म होते हैं। हालांकि साल 2023 में अधिक मास की वजह से दो श्रावण महीने का दो श्रावण महीने हो गए थे, जिसके चलते श्राद्ध 12 से 15 दिन विलंब से शुरू हो रहा है। 15 दिन के होते हैं या 16 दिन के होते हैं पितृपक्ष, आइए जानते हैं। ज्योतिष के अनुसार हिंदू पंचांग की तिथियों में 16 की संख्या होती है। इंसान की मृत्यु 16 तिथियों में ही होती है और जब हम पितरों का श्राद्ध करते हैं तो उनकी मृत्यु तिथि के मुताबिक ही करते हैं, इसलिए पितृपक्ष केवल 16 दिन के होते हैं। हालांकि कभी या 15 दिन के भी हो जाते हैं, लेकिन इससे ज्यादा नहीं होते हैं। श्राद्ध कर्म 2023 का शुभ मुहूर्त आइए जानते हैं। पितृपक्ष के दौरान श्राद्ध अनुष्ठान को संपन्न करने के लिए कुतुब, रोहिण आदि शुभ मुहूर्त होते हैं। आपको बता दें कि दोपहर तक सभी श्राद्ध संबंधी अनुष्ठान पूरा कर लेना चाहिए। आइए जानते हैं ये मुहूर्त कब हैं। उनतीस सितंबर 2023 को कुतुब मुहूर्त दिन के ग्यारह बजकर सैतालीस मिनट से बारह बजकर पैंतीस मिनट तक, यानी इसकी अवधि 48 मिनट है। रोहिणी मुहूर्त दिन के बारह बजकर पैंतीस मिनट से एक बजकर तीस मिनट तक, यानी इसकी अवधि 48 मिनट है।
और अपराह्न काल जो होगा वो दिन के एक बजकर तेईस मिनट से तीन बजकर छियालीस मिनट, इसकी अवधि दो घंटा तेईस मिनट की होगी। प्रतिपदा तिथि का शुभारंभ उनतीस सितंबर 2023 को दिन के तीन बजकर छब्बीस मिनट से होगा और 30 सितंबर 2023 को दिन के बारह बजकर इक्कीस मिनट पर समाप्त होगा। पितृपक्ष 2023 में श्राद्ध की 16 तिथियां कब कब हैं, आइए जानते हैं। पूर्णिमा और प्रतिपदा का श्राद्ध उनतीस सितंबर 2023 दिन शुक्रवार। ननिहाल पक्ष में अगर कोई श्राद्ध करने वाला नहीं है तो आप प्रतिपदा तिथि के दिन श्राद्ध कर सकते हैं। द्वितीय तिथि का श्राद्ध 30 सितंबर 2023 दिन शनिवार को। तृतीय श्राद्ध 1 अक्टूबर 2023 दिन रविवार को। चतुर्थी श्राद्ध 2 अक्टूबर 2023 दिन सोमवार को। पंचमी श्राद्ध तिथि पंचमी तिथि का श्राद्ध जो है 3 अक्टूबर 2023 दिन मंगलवार को किया जाएगा। अगर किसी अविवाहित की मृत्यु होती है तो आप उसका श्राद्ध पंचमी तिथि को कर सकते हैं। 4 अक्टूबर 2023 को आप कुंवारे पूर्वजों का श्राद्ध कर सकते हैं। षष्ठी तिथि का श्राद्ध 4 अक्टूबर 2023, सप्तमी तिथि का श्राद्ध 5 अक्टूबर 2023 दिन बृहस्पतिवार, अष्टमी तिथि का श्राद्ध 6 अक्टूबर 2023 शुक्रवार, नवमी तिथि का श्राद्ध 7 अक्टूबर 2023 दिन शनिवार। अगर आपको माता की तिथि नहीं ज्ञात है तो आप पितृपक्ष की नौवीं तिथि को माता का श्राद्ध कर सकते हैं। दसवीं तिथि का श्राद्ध 8 अक्टूबर 2023 दिन रविवार को है। एकादशी तिथि का श्राद्ध 9 अक्टूबर 2023 दिन सोमवार को होगा। मघा श्राद्ध 10 अक्टूबर 2023 दिन मंगलवार। द्वादशी तिथि का श्राद्ध 11 अक्टूबर 2023 दिन बुधवार। जो संन्यासी होते हैं और उनकी मृत्यु हो जाती है तो ऐसे में उनका श्राद्ध द्वादशी तिथि को ही किया जाता है। त्रयोदशी तिथि का श्राद्ध 12 अक्टूबर 2023 दिन गुरुवार को होगा। बच्चों का श्राद्ध पितृ श्राद्ध की त्रयोदशी तिथि को, पितृपक्ष की त्रयोदशी तिथि को ही किया जाता है। चतुर्दशी तिथि का श्राद्ध 13 अक्टूबर 2023 दिन शुक्रवार। जिन लोगों की मृत्यु सुसाइड या एक्सीडेंट में होती है उनका श्राद्ध चतुर्दशी तिथि को ही किया जाना चाहिए। सर्वपितृ अमावस्या श्राद्ध 14 अक्टूबर 2023 दिन शनिवार। सभी ज्ञात अज्ञात पितरों का श्राद्ध सर्वपितृ अमावस्या के दिन किया जाता है, उसे पितृ विसर्जनी अमावस्या भी कहा जाता है। पितृपक्ष के दौरान श्राद्ध करना क्यों जरूरी होता है, आइए जानते हैं।
ज्योतिष के मुताबिक अगर पितृपक्ष के दौरान पड़ने वाली अश्विन अमावस्या के दिन आप श्राद्ध कर्म नहीं कर पाते हैं तो आपके पितृ नाराज़ हो सकते हैं। वहीं पुराणों में कहा गया है कि देवताओं की पूजा से पहले आपको अपने पूर्वजों की पूजा करनी चाहिए, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि इससे देवता यानी भगवान भी खुश हो जाते हैं। इसलिए अश्विन अमावस्या के दिन सभी को तर्पण करके अपने पितरों को याद करना चाहिए और ब्राह्मणों का या जरूरतमंदों का भोजन भी करवाना बहुत आवश्यक होता है और भोजन के दौरान दक्षिणा भी देनी चाहिए। पितृपक्ष का क्या महत्व है, आइए जानते हैं। हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार माना जाता है <clears throat> Pitrupaksha के दौरान हमारे पितृ यानी पूर्वज अपने जीवित वंशजों से मिलने के लिए धरती लोक पर आते हैं। उस दौरान हमें अपने पूर्वजों की सेवा करने का मौका मिलता है ताकि उनकी आत्मा को शांति मिल सके और उनका आशीर्वाद भी हमें प्राप्त हो सके। पितृपक्ष के दौरान कौन सा अनुष्ठान किया जाता है और उसे क्या कहा जाता है? श्राद्ध पितृपक्ष के दौरान श्राद्ध कर्म सबसे महत्वपूर्ण अनुष्ठान है या पितरों या पूर्वजों की ओर से परिवार के बड़े बेटे द्वारा किया जाता है। इस अनुष्ठान में हम पूर्वजों को भोजन, पानी और प्रसाद अर्पित करते हैं। तर्पण पितृपक्ष के दौरान तर्पण भी एक अनुष्ठान है जिसमें परिवार का बड़ा बेटा या छोटा बेटा अपने पितरों को जल अर्पित करता है। माना जाता है कि पितरों को जल अर्पित करने से उनकी प्यास बुझती है और उन्हें हर तरह के कष्ट से मुक्ति मिल जाती है। पिंडदान पिंडदान में पूर्वजों को चावल या आटे की गोलियाँ अर्पित की जाती हैं। कहा जाता है कि ऐसा करने से पितरों की भूख शांत हो जाती है। श्राद्ध या गया श्राद्ध। बिहार में गया एक शहर है जिसको श्राद्ध के लिए सबसे पवित्र स्थान माना जाता है। कई लोग अपने पितरों का श्राद्ध गया जाकर करते हैं। पितृदोष पूजा। पितृदोष आपके पूर्वजों की नाराज़गी के कारण होता है। यदि किसी की कुंडली में पितृदोष मज़बूत है तो वह पितृपक्ष के दौरान पितृ पूजा करा सकता है। कैसे करें घर में श्राद्ध, आइए जानते हैं। सबसे पहले अपने पितरों की मृत्यु तिथि को जान लें। यदि आप घर पर पितृपक्ष के दौरान श्राद्ध करने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले आपको सूर्योदय से पहले स्नान आदि करना होगा। इसके बाद साफ़ वस्त्र पहनकर आपको पूरे घर में गंगा जल छिड़कना होगा। फिर श्राद्ध के लिए आपको सफ़ेद पुष्प, गंगा जल, शहद, दूध और तिल जैसी सामग्री लेनी होगी। तांबे का लोटा लेना होगा जिसमें काले तिल, गाय का कच्चा दूध, गंगा जल और पानी डालना होगा।
इसके बाद हाथ में कुश लेकर अंजलि बनाकर सीधे हाथ में, सीधे हाथ के अंगूठे से तर्जनी में गिराना होगा। इस प्रक्रिया में 11 बार इस प्रक्रिया को करना होगा। इस दौरान आपको अपने पितरों को याद करते हुए करते रहना होगा। वहीं तर्पण अनुष्ठान के दौरान अपने मुख को दक्षिण दिशा में रखना होगा। फिर अपने पूर्वजों को खीर चढ़ानी होगी। तत्पश्चात गाय, कुत्ते, कौवे, देवता और चींटी को भी भोजन खिलाना होगा। आखिर में ब्राह्मणों को भोजन कराना होगा। पितृपक्ष में क्या दान करना चाहिए, आइए जानते हैं। पुराणों के मुताबिक पितृपक्ष के दौरान गुड़ का दान करना चाहिए, क्योंकि माना जाता है कि पूर्वज हमारी दरिद्रता का नाश कर देते हैं। श्राद्ध के दौरान गाय का दान करना शुभ रहता है, क्योंकि ऐसा करने से मुख सुख समृद्धि बनी रहती है। पितृपक्ष के दौरान गाय का घी दान करने से घर में कलह समाप्त हो जाती है। पितृपक्ष के दौरान गेहूं और चावल का दान करना चाहिए, क्योंकि माना जाता है कि सभी कामों में सफलता मिलती है ऐसा करने से। पितृपक्ष के दौरान सोने का दान करना भी शुभ माना गया है। ऐसा करने से लड़ाई झगड़ा घर पर नहीं होता है। काले तिल का दान पितृपक्ष के दौरान बहुत शुभ माना जाता है, क्योंकि माना जाता है कि इससे पितृ दोष दूर हो जाता है। घर में पितरों का स्थान कहाँ होना चाहिए चाहिए आइए जानते हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार पितरों की तस्वीर का मुख दक्षिण दिशा की तरफ होना चाहिए। यह दिशा यम की दिशा मानी जाती है। कभी भी स्नानाघर के पास पितरों का स्थान न बनाएं। कभी भी पूर्वज की तस्वीर को घर के मध्य स्थान पर न लगाएं। पूजा घर में भगवान की तस्वीर तस्वीरों के बीच पितरों की तस्वीर नहीं लगानी चाहिए। पितृपक्ष के दौरान घर पर खीर पूड़ी बनाना शुभ माना जाता है। जौ, मटर, सरसों का इस्तेमाल करना श्राद्ध के दौरान श्रेष्ठ माना गया है। श्राद्ध पक्ष के दौरान गंगा जल, दूध, शहद, कुश और तिल का उपयोग करना चाहिए। पितृपक्ष के दौरान सफेद मिठाई गरीबों का दान, गरीबों को दान करनी चाहिए। पितरों की आत्मा की शांति के लिए श्राद्ध के दौरान दही, चूड़ा का ब्राह्मणों को भोजन कराना शुभ होता है। पितृपक्ष के दौरान क्या नहीं करना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, आइए जानते हैं। पितृपक्ष के दौरान प्याज, लहसुन जैसी तामसिक चीजों का त्याग करना चाहिए। श्राद्ध पक्ष के दौरान नॉनवेज खाना उचित नहीं माना जाता है। मांस। पितृपक्ष के दौरान कच्चा अनाज और आलू, अरबी और मूली जैसी सब्जियां नहीं खानी चाहिए।
मसूर की दाल, काली उड़द और सत्तू श्राद्ध पक्ष के दौरान नहीं खाना चाहिए। पितृपक्ष के दौरान जीरा, काला नमक, काली सरसों, खीरा और बैंगन खाना भी वर्जित होता है। पितृपक्ष में महिलाओं को क्या करना चाहिए? श्राद्ध पक्ष में महिलाओं को शाम के समय नियमित दक्षिण दिशा की तरफ दिया जलाना चाहिए। मासिक धर्म के दौरान पितृपक्ष में महिलाएं श्राद्ध का खाना न बनाएं। पितृपक्ष के दौरान महिलाएं शाम को घर में सफाई कार्य न करें। गरुड़ पुराण के अनुसार बड़े बेटे ही नहीं बल्कि बेटी भी अपने पितरों का श्राद्ध कर सकती हैं। पौराणिक कथा अनुसार माता सीता ने अपने ससुर दशरथ का पिंडदान किया था और उन्होंने फाल्गुन नदी के तट पर बरगद को साक्षी मानकर बालू का पिंड बनाकर राजा दशरथ का पिंडदान किया था। पितृपक्ष में किन वस्तुओं की नहीं करनी चाहिए खरीदारी, आइए जानते हैं। मान्यता है कि पितृपक्ष के दौरान खरीदी गई वस्तुएं पितरों को समर्पित होती हैं और इसलिए उन वस्तुओं को उन वस्तुओं में प्रेतों का अंश होता है। इन वस्तुओं को इस्तेमाल इंसान को नहीं करने चाहिए। श्राद्ध पक्ष के दौरान नए कपड़े, गहने नहीं खरीदने चाहिए। हालांकि आप नया मकान, प्लाट, फ्लैट, नई गाड़ी खरीद सकते हैं। इन सभी चीजों से पितृ खुश हो जाते हैं। अगर कुछ आवश्यक सामान खरीदना है तो आप पितृपक्ष के दौरान खरीद सकते हैं। मगर कुछ लोग श्राद्ध पक्ष में खरीदारी को शुभ मानते हैं। कुछ का मानना है कि श्राद्ध गणेश चतुर्थी और नवरात्रि के बीच आते हैं और यह अशुभ नहीं है। लोगों का मानना है कि पितृपक्ष के दौरान पूर्वज धरती पर आकर अपने वंशजों को सुख समृद्धि का आशीर्वाद देते हैं, इसलिए पितृपक्ष के दौरान नई वस्तु खरीद लेनी चाहिए। पितरों के लिए कौन सा मंत्र बोलना चाहिए? पितृपक्ष के दौरान पितरों का तर्पण करते समय सादे जल में दूध, जौ और तिल मिलाकर उसे अंजल में लेकर तीन बार पूर्वज को याद करते हुए गोत्रे अस्मत् पिता यानी पितर का नाम, उसके आगे शर्मा, वास रूपत तृप्ति मिदम तिलोकदम गंगाजलम वा तस्मै स्वधा नमः, तस्मै स्वधा नमः, तस्मै स्वधा नमः मंत्र का जप करना चाहिए।
उसके बाद पितृ गायत्री मंत्र का उपयोग करना चाहिए। ओम पितृगणाय विद्महे जगद्धरणी धारणी धीमहि तन्नो पितरो प्रचोदयात्। उसके बाद ओम देवताभ्य पितृभ्यश्च महायोगिभ्यश्च एवं च नमः स्वाहे स्वधय नित्यमेव नमो नमः। उसके बाद ओम आद्यभूताय विद्महे सर्वसेवाय धीमहि शिवशक्ति रूपेण पितृदेव प्रचोदयात्। पितरों को कितने बजे जल देना चाहिए? पितृपक्ष के दौरान पितरों का जल देने का समय सुबह ग्यारह बजकर तीस मिनट से लेकर बारह बजकर तीस मिनट तक होता है। पितृपक्ष के दौरान पितरों का आशीर्वाद पाने के लिए शिवलिंग पर एक लोटा जल के साथ पीला कनेर का पुष्प ज़रूर चढ़ाना चाहिए। वैधानिक चेतावनी, यहाँ मुहैया कराई गई सूचना अलग अलग माध्यमों पर आधारित है। हम यहाँ किसी भी जानकारी की सटीकता की गारंटी नहीं लेते हैं। हमारा एकमात्र उद्देश्य आप तक सूचना पहुंचाना है। किसी भी जानकारी को आप अमल में लाने से पहले संबंधित विशेषज्ञ से अवश्य सलाह कर लें, जिससे कि आपकी शंका दूर हो सके। दोस्तों, इसी तरह के आर्टिकल जानने के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएँ, जिससे कि प्रत्येक जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। जैसे कि प्रत्येक दिन का राशिफल, प्रत्येक पर्व का आर्टिकल, नई और ताजी खबरें।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही, फिर हो गई आपसे मुलाकात कुछ ऐसी बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए RPS समाचार।
हमारी वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएँ।